गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग focus पर डिस्कस करेंगे। Focus means principal focus of a mirror. Mirror में यहाँ पर हम लोग, जैसा आप लोग पिछले वीडियोज में देख चुके हैं, कॉन्केव मिरर और convex mirror, इसमें कुछ टर्म्स था जिस पर हम लोगों ने डिस्कस किया। कॉन्केव किसको बोलेंगे, कॉन्वेक्स किसको बोलेंगे, इस पर भी हम लोगों ने डिस्कस किया। अब इसमें एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक आता है, Principal Focus क्या होता है। ऐसे तो Principal Focus उस पॉइंट को कहा जाता है जो कि पोल और Centre of Curvature का मिड पॉइंट होता है। ये मैथमेटिकली है, डायग्राम से इसको हम आपको बताते हैं कि Principal Focus वास्तव में क्या होता है। मान लेते हैं ये एक मिरर है, ये मिरर का थिकनेस शो करेंगे और ये मिरर कॉन्केव पहले हम लोग लेते हैं। तो कॉन्केव मिरर के लिए इसका आउटर पार्ट को सिल्वर करेंगे, ये इसका आउटर पार्ट सिल्वर हो गया और जो इनवर्ट पार्ट है, इनर पार्ट, वो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होगा। इसका मतलब इसका रिफ्लेक्टिंग फेस ये वाला आएगा। ठीक है, एक principal axis ले लेते हैं हम लोग, ये पोल हो जाएगा। यहाँ पर हम लोग इसको सी मान लेते हैं, Centre of Curvature के नाम से जानते हैं। ये इसका एपार्चर कहलाएगा। एपार्चर एक्चुअल में जो मिरर का जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है उसके लेंथ को हम लोग एपार्चर बोलेंगे। अब ऐसा करते हैं कि दो चार पैरेलल रेज लेते हैं। यहाँ पर हम लोग पैरेलल रेज लेंगे principal axis के। तो इस प्रकार से ये एक रे हुआ, इसको रे नंबर वन दे देते हैं और ये एक दूसरा रे है जो कि रे नंबर टू लिखेंगे सिंबल से, जो कि उसका उसमें कंफ्यूजन नहीं हो। ये दोनों रेज पैरेलल है principal axis के और खुद से भी पैरेलल है, यानी कि ये तीनों लाइंस जो रे है वो पैरेलल है। इस पॉइंट पर ये दो पॉइंट इसका है, एक पॉइंट ये और एक पॉइंट ये। तो इस दोनों पॉइंट्स पर ये दोनों रेज रिफ्लेक्ट करेगा। तो रिफ्लेक्ट करने के बाद ये इस तरह से पास कर जाएगा, ये रे भी इस तरह से पास कर जाएगा। ये रे नंबर वन है।
और ये रे नंबर टू है। तो principal focus वो पॉइंट होता है, यहाँ पर ये पॉइंट हुआ पैरेलल रेज जब कॉन्केव मिरर पर इंसिडेंस करते हैं तो after reflection they pass through a fixed point. ये दोनों rays after reflection pass through this fixed point and this fixed point is called principal focus. हम लोग इसी को Principal Focus कहेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है कि ये जो दो रे हम लोग पैरेलल लेते हैं, रे वन और रे टू, ये दोनों हम लोग पैरेलल लिए, ये आपस में तो पैरेलल है ही और principal axis के भी पैरेलल है, तो क्या ये भी पॉसिबल है कि ये, ये हम लोग एक मिरर ले लिए, इसका ये पार्ट सिल्वर्ड होगा, यहाँ पर एक हम लोग principal axis खींच दिए, पोल हुआ और ये सी हुआ। अब हम लोग इस बार ये दोनों रेज जो कि principal axis के पैरेलल लिए थे, यहाँ पर principal axis के पैरेलल नहीं लेंगे, लेकिन वो दोनों रेज आपस में ज़रूर पैरेलल होना चाहिए। तो ये इस प्रकार से हो जाएगा, इसको रे नंबर वन मानेंगे और ये रे नंबर टू हुआ। यहाँ पर ये बात नोट करने वाली है कि ये दोनों आपस में तो पैरेलल है, लेकिन principal axis के पैरेलल ये आपको नहीं लग रहा है, है ही नहीं तो लगेगा कैसे, ठीक। तो reflection के बाद ये किधर से पास करेगा, तो ये इस तरह से पास कर जाएगा। ये रे नंबर वन और ये रे नंबर टू। हम क्या देख रहे हैं, अब ये क्वेश्चन उठता है कि पैरेलल रेज आफ्टर reflection ये तो यहाँ पर कट कर रहा है, इसका कटिंग पॉइंट तो ये है जो कि principal axis से बाहर है। तो यहाँ पर Principal Focus का डेफिनेशन क्या हुआ, कैसे हम कह सकते हैं कि parallel rays after reflection meet at a point and that point is called principal focus of the mirror. यहाँ पर कैसे Principal Focus हो जाएगा? अगर हम इसको Principal Focus मानते हैं तो ये तो principal axis से बाहर हो गया, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। यहाँ पर एक लाइन इस तरह से अगर आप खींच देते हैं, ये, ये लाइन जो खींचेंगे तो ये लाइन Principal Focus होकर ही पास करेगा, यानी कि ये पॉइंट हमारा Principal Focus ही होगा, Principal Focus.
तो रेज अगर पैरेलल principal axis के है तो इस तरह का डायग्राम हम लोग देखेंगे। अगर रेज पैरेलल principal axis के नहीं है तो भी वो आफ्टर reflection उसी पॉइंट होकर जाएगा, लेकिन ये principal axis पर नहीं होके principal axis से नीचे हो सकता है। लेकिन एक वर्टिकल लाइन जब principal axis पर पैरेलल खींचा जाएगा, परपेंडिकुलर खींचा जाएगा, तो वो जिस पॉइंट पर principal axis को काटेगा यही वो पॉइंट Focus होगा। और ये जो प्लेन है हम इसको फोकल प्लेन बोलते हैं। ये हो गया हमारा फोकल प्लेन। यही है principal focus and this is the definition of principal focus. आप कह सकते हैं two or more parallel rays after reflection from a concave mirror they pass through a fixed point and that fixed point is called principal focus of the mirror. तो यहाँ पर ये principal focus हो गया। अब ये तो कॉनकेव मिरर की बात थी, convex mirror में कैसे होता है तो इसको देखें। एक convex mirror बना लेते हैं। ये हमारा एक convex mirror है। principal axis एक ले लेते हैं, ये पोल होगा, यहाँ पर ये Centre of Curvature होगा। इसका इनवर्ड फेस जो होगा वो सिल्वर्ड होगा, तो हम लोग इसका इनवर्ड फेस सिल्वर्ड कर देते हैं। ये convex mirror हो गया। अब हम लोग दो पैरेलल रे लेते हैं। इस बार एक रे ऊपर लेते हैं principal axis के, एक रे नीचे लेते हैं principal axis के। तो यहाँ पर से एक रे ले लिए, principal axis के पैरेलल होगा रे नंबर वन, ठीक, और एक नीचे ले लेते हैं इस प्रकार से, ये रे नंबर टू है। दोनों रेज principal axis के पैरेलल है और खुद से भी पैरेलल है। तो यहाँ पर रिफ्लेक्ट करने के बाद, इंसिडेंट करने के बाद इसका reflection कैसा होगा देखिए। यहाँ से एक परपेंडिकुलर इस पर हम लोग ड्रॉ कर देते हैं, यहाँ से भी एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देते हैं इस पॉइंट पर। अब ये जितना एंगल होगा उतना ही एंगल से ये रिफ्लेक्ट कर जाएगा, तो ये इस प्रकार से चला जाएगा। फिर उसी तरह से यहाँ पर भी हो जाएगा, ये जितना एंगल होगा उतना ही एंगल से ये रिफ्लेक्ट कर जाएगा। तो ये रे नंबर टू रिफ्लेक्टेड रे, ये रे नंबर वन रिफ्लेक्टेड रे, और ये दोनों रेज पीछे जब प्रोड्यूस करेंगे तो जहाँ पर ये मिलेगा, ये डॉटेड लाइन में मिलाएंगे हम लोग इसको, इसको डॉटेड लाइन में मिलाएंगे क्योंकि ये वर्चुअली मिल रहा है, रियली ये मिल नहीं रहा है। तो ये जो पॉइंट होगा इसी पॉइंट को हम लोग Principal Focus बोलेंगे। Principal Focus उस पॉइंट को बोलेंगे जब दो या दो से ज़्यादा parallel rays after reflection meet at a point in the case of a concave mirror and seem to meet at a point in the case of a convex mirror. That's the definition of, uh, principal focus. और ये जो डिस्टेंस हुआ, यहाँ से यहाँ तक का ये जो डिस्टेंस हुआ, हम लोग इसको P और F बोलते हैं, लिख सकते हैं PF। तो PF is equal to focal length, इसको स्मॉल f से डिनोट करेंगे और ये कहलाएगा focal length, focal length. और focal length और यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस है इसको हम लोग आर मानते थे, radius of curvature. तो radius of curvature और focal length में जो रिलेशन है वो रिलेशन होता है r is equal to two F और f is equal to r by two. यहाँ पर ये जो focus होगा ये वर्चुअल होगा in the case of convex mirror. Convex mirror के केस में focus वर्चुअल होगा, लेकिन कॉन्केव मिरर के केस में वो रियल होगा। तो रियल focus और वर्चुअल focus में क्या डिफरेंस है इस पर भी हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके, और नए ही होंगे आप लोग सब इस चैनल पर तो बिल्कुल नए हैं, ज़रूर सब्सक्राइब करें, इस फैमिली को बड़ा बनावें जिससे कि ज़्यादा लोगों के बीच में काम करने में और मज़ा आए। ओके।